बदलते समय के साथ बहुत कुछ बदला हुआ है साथी साथ अब क्रिसी के छेत्र में भी तक्नीक का प्रियोग हो रहा है और आधनिक तरीके से खेती की जा रही है और इसमें तक्नीक का बहुत आहम रोल रहा है और इसी तक्नीक को आज में एक क्रम है जिसमें को ड्रोन है जो आज हम ग्राउंड में हैं और जानेंगे कि जमीन की जो मैपिंग है तमाम चीजों की रिकॉर्ड़ को दिखाने वाले हैं आपने कई वीडियो देखा होगा लेकिन आप ने उसका प्रैक्टिकल रूप तौर से नहीं देखा लेकिन आज हम आपको प्रैक्टिकल दिखा रहे ह के खेत में और नमसकार मेरा नाम क्रतीक कुमार है और या ड्रोन यह PRATTLE One इसको आयो टेक वर्ल डेविगेशन जो है वह वह मैनेफेक्चर करता है डीजी सी इसे अप्रूवड ड्रोन है नीचे आप देख रहे हैं दस लिटर का टैंक लगा होगा दस लिटर के टैंक में आप दवा की मात्रा जो एक एकड़ की रहती है वह और दस लिटर पानी मिला के इस टैंक के अंदर डाल देंगे इसके बाद दूसरी जो नेक्स्ट स्टेप इसका रहता है कि हम मैपिंग करते हैं कि किस खेत में छड़काव किया जाता है मैपिंग करने के तीन तरीके हैं तो पहला तरीका तो यह हो गया कि आप यह रिमोट भी देखिए आप साथ में जी पेड़ पौधा पत्ता तार यह सब चीजे ना हो तो आपके लिए गूगल मैप सबसे सुटेबल है दूसरा क्रिया यह है कि आप जो मशीन यह सामने पाइलेट लेकर खड़े हैं इसको जीस कहते हैं इस जीस को लेके आप अपनी खेत की मेड़ घूम लीजिए उससे भी आ इसे यह पॉइंटर आप बताएए आपका नाम क्या पड़ेगा अभिनाज्य कैसे वॉन्टर क्या करें ए Här पॉइंट में इपंट मैं को स्लक्त करऊएप इडिट पोजीशन करूंगा, फिर सेट फों ह 누chnya यह आर्सी पोजिशन करूंगा तो यहां पर आर्सी है मैं यहां पर देखिया पॉइंट एक है सकते हैं उड़ा के हम उस पॉइंट को पकड़ेंगे जो कोना होगा उस खेत का उस कोने को पकड़के भी हम खेत नाप सकते हैं कि आज हम आपके उस मैपिंग करिया में हम ड्रोन को ओड़ा के मैपिंग कर कि आपको दिखाते हैं अब देखा है के अब उड़ेगा अब उड़ेगा आप खेतों में भी ब्रोन और यह नए तकनीक और क्रिसी के नए छेतर में बदलाव की एक नई कडिक है अच्छा तो कितन पाइदा इस तरह के ड्रोन पाइलेट जो आप लोग हैं चीजे बन दें कितना रोजगार के कितनी बहतर संभाव नहीं बहुत है जो भी इसमें पाइलेट है जो भी पाइलेट का जो प्रोसेस है वह सेवें डेज का इसका ट्रेनिंग है तू डेज प्रोसे चलती है जो ही हो से फाइब डेज यह प्रेडिकल होता है मेरेट में लिया हूं बढ़िया जोब जोब कोई करें तो जोब उसको रोजगार कहीं भी मिल सकता है क्या बात है तेकिए क्रिसी है और क्रिसी सो जोड़े देगा कुछ ने कुछ फैदा होगा अब डोन उड इसलिए लोग फीछ रहते हैं अधा अधा शेप्टी थोड़ा सा दूर है हलिकशुप्टर जो दूर हो जाते हो यह फीजब उड़ेगा तो दूर होज़ी है अभलोग चलिए यहां पर आजाईया अधा इसको आर्म करेंगे और एक्म आस्टार्ट करेंगे इस यह यह है य कौन सा यह वाला इसके इस खेत के अंदर हम लोगाय करना चाहते हैं तो इस खेत की मैंपिंग की जा रही है यह पहला कोना हमने पकड़ा है क्चेत का इस कोने को हम पॉइंट कर लेंगे इसके बाद हम दूस्रे कोने पर लेकर जाएंगे जहां पे इसको पॉइंट करना होगा है चलिए सब्रेख चलिए इस लेकर चलिए दो तोन पूजिशन एँ प्रम पोईशन तों यहां है यहां पर यहां पर आगए प्राइख इदर भूत में तत्व इस साइड लेता है यह दूसरा पॉइंट है यह मेरा यहां द्रोन है यहां पर देख सकते हैं यहां पर द्रोन है मेरा यह पॉइंट को एडिट पोजिशन करूंगा सेट फॉर्म यह द्रोन जहां पर वहां पॉइंट चले जाएंगे फिर मैं इसी सामने लेता हूं तिसरा प अब इडिट पोजीशन सेट फों टून पोजीशन आगया फिर मैं जौथा पॉइंट ले रहा हूं कि मात्र तीस सेकंड में जाम यह मैपिंग कर लिये हैं 30 सेकंड में मैपिंग कर लिया और बता देंगे कितना जमीन है जाओ था पॉइंट है यह हो गया मैं यह टोटल जिरो पॉइंट नाइन एकर है जिरो कड़ में थोड़ा सब थोड़ा सब्सक्राइब यह मैपिंग हो गई है अब मैं ड्रोन को नीचे लाओंगा तो तक है उसके वाद फिर मैं इसे सेट करूंगा अच्छा एक बार करने के मैपिंग हो जाएगा फिर उतारा जाएगा दव आप बैटरी ज्यादा खबादेंगे क्योंकि बैटरी लोड लेकर चलेगे अच्छा इसमें आप जादा से ज्यादा एरिया कवर कर सकतेगे है जुआ количество है तो यह हमने लैंड कर दिया है अभी अब इसमें हम लोग दवा बरेंगे जैप जहां उडाना होगा वसकेट में तब इसका मैं setup करूंगा जी यह पुरा नेट इंटरनेट पर चलता होगा इसके लिए नेट की जूरत नहीं है पर सेटलाइट की रिक्वार्मेंट रहती है इसके बाद यह सेटलाइट से भी अपने आपको चला सकता है इंटरनेट यह नेट की इंटरनेट की जूरत पड़ेगी जब आपको गूगल मैप आपको इस पर चाहिए होगा तब अच्छा गूगल मैप के लिए तो इसमें पर उस्थालागी होगी ना पुरा सिम नहीं आप अपने फोन से होट्सपोट दे कर भी इसको चला सकते हैं अभी हम मैप को सेट कर रहे हैं कि हमको चलाना किस तरव दर दिशा में हैं आपको ऐसे चलाना है या फिर इस तरीके से चलाना है कैसे कैसे या तो ऐसे चलाना है या एसे चलाना है या फिर आप तिर्छा चलाना चा पतलब होई है अब हम इसको सेव कर लेंगे डाटा को सेव करको यह मैप इस ड्रोन को भीज दिया जाएगा इस ड्रोन को पता रहेगा कि मुझे इस मैप को फॉलो करना है और फिर वहीं मैप हम लोग इस जी से भी अप्लोड कर देंगे दोनों सिंक हो जाएंगे सिंक होने के पर यह एक साथ चलना शुरू करें इसके जो भी डायक्शन रहेंगे उस पर काम करें तो यह पूरी प्रोसेस कितने दिर के होती है अभिनाजी आप अगर मैपिंग से लेकर और एक एकड़ के अगर मैपिंग की बात करूं तो अब से लेकर और उडाने की जो क्रिया रहती ह अब बेसितंते हैं इसके अलावा आप जो किसान दवा बनाने अगर तयार तो दवा भरने महीं एक मिन लागेगा 58 मिनट में आप एक एकड़ खतम करतें आप देख सकते हैं पीछे ड्रोन है और यह पूरी प्रोसेस है आट और मैनूल आप दोनों कर सकते हैं तो अब से कंपनी भी इस तरह की सुभधाय किराय पर दे रही है और एक बेहतर विकल्ब कितना रुपे किराय लग जाता है प्रदिक जी हम 500 रुपया एकड चार्ज करते हैं लेकिन अगर फार्मर के पास किसान के पास जादा एरिया हो तो हम उसमें देख सकते हैं कि हम क्या उसमें डिस अगर कहा जाए उपयोग जो हो रहे हैं तकनीक का वो इसका एक उधारन भी है ड्रोन का अपने उपयोग बहुत चीजों में देखा हुआ हो रहा है और सबसे बड़ी बात है कि साथ से आठ मिनेट में पूरी प्रक्रिया हो जाएगी 500 रुपे से करीब चार्ज है लेकिन अगर आप किसी मजदूर या चीजों से करवाते हैं तो करीब 400-500 से जादा का चार्ज आपको लग जाता तो कुछ पैसे के साथ समय की बचत होगी और एक लगातार यह चीजें आपके लिए क्रिशी के छेत में बहतर विकल्प के तौर पे देखा जा रहा है तो यह पूरे ड्रोन की विधित ही कैसे मैपिंग की जाती है जैमीनों का कैस सिलेक्षन किया जाता है अएक कैसे सेलेक्ट किया जाता है पूरे और वीडियो आपको बहुत की अच्छा लगा होगा और अब कि आपके ही प्रतिक्रीयाओं का हमें principle करने के बारे में सोचते रहते हैं और कुछ आईडिया चाने हैं तो आप अपनी कमेंट ज़रूर हमें बताएं ताकि हम कुछ और भी नयाक करते रहें तब तक के लिए हमें दीजे इजाज़त नमस्कार